वाईगुर जी का खालसा वाईगुर जी की फते मैं एक बेनती करना चोंदा सी कि कल जो स्वेरे बाईक रेली चाल दी है करनालो सारी संगत नूँ बेनती किती जान दी है कि सारे यूथ नूँ बेनती किती जान दी है कि वद चाड़के कल स्वेरे बाईक रेली जो किसान मोर् आओ ते सार्या ने सर्व संती ना शांती ना बनाई रखनी है प्रोग्रम देविच ते करनालों सेक्टर शे गुर्द्वारे तो स्वेरे नोवजे जो बाइक रैली स्टार्ट होईगी करुंडा पाणीपत सोनीपत हुंद्यों आया कुंडली बोर्डर तक जो रैली जानी है सारे यूथ नो बेंती किते जांदी है करनाल दे करुंडे दे पाणीपत दे की वद्द चाड़के है रैली दे विच हिस्सा पाऊ जी वाईगुर जी का खालसा वाईगुर जी की पते जिन्नेवी करनाल निवासी अते जिन्यावी संक्ता दास दी इस बेंती नो सुन रहिय ने सारिया संक्तानों बेंती है के किसाना दे हकां दे लिए जो मोर्चा लगया होया संक्तार्श अरंबिया की होया है सारे किसाना ने उनादा समर्थ करन दे लिए कालों करनाल दे समू नवासियां वलों समू समर्थ कांदे वलों कल एक मार्च लेके जाना है जिस विछ बेंत गुर्द्रा मातासाइब को आते डिरा कारसेवातों मी अरंब होके डिरा मातासाइब को जी बाइपस नों होके नौ मजे अरम्ता होएगी सारे नु बेंती है के वाद तो बाद ओध उते पहुंचेंदी किरपालता करनी है अपने हक्ता दे लई उते जाके जो मंग कर रहे ने उन आदा समर्थन करना है ते आस है के मेरे वीरा नु के वाद तो बाद आगी समर्थन करोगे 200-200 जो मोटर साइकल बाइक है कोई गड़िया नाल जा रही है ने ते सारे नो बेंतिया के शान्त में टंग दे नाल ए सारा जो मार चाहे आपां कड़ना है किसे ने कोई किसे परकार दी कोई गलती कोई हुलडबाजी कोई मिस्टेक नहीं करने ही जिदे वेच शान्ती पांगो वे ते सरकार ते साड़े वरोतिया नो एची दा मौका मिले कि ओ साड़िया इस कमिया नो मीडिया दे रही या लोकां दे विज़ फला के सानू अबदनाम करनदा जतन करने ही इवेंती है दास बाई जोगा सिंग हैड़ गरंथी गुर्दरा मजीशाब पाईशे पहली करनाव पत्तरकार बंदूओं का यहाने पे बहुत बहुत धन्यवाद एक चोटी से कॉल पे चोटे से नोटिस पे आपको बलाया है तो आप हमारी बात रखने के लिए आप यहाँ है पहले दो दन्यवाद में पंजबी में करूँ तो अच्छा रहेगा जी कोई चक्र नहीं जो कसान मोर्चा कसाना दे हित वास्ते आते देश दे हित वास्ते कसाना ने बाड़रते लगाया उदे से यो वास्ते उन्स मर्थन देन वास्ते करनाल दे नागर काम बदो समुचे तो दे एक मोटरसेकल बाइक रेजी तो करनाल तो उड़ी बाड़र तक जा रही है कल सुवेरे नो वजे करनाल तो अरंब होनी है जो उते जाएगी अधे शाम नो तक उते सेवा करके उना ना से ओग देनाल असी हर पक तो उना देना से ओगी हैं जिस तुरा मां कसान यूनियन दे साथी सानू ज程 militar भी सेवा लगान गय करनाल दे अलाके ठेनों वासी जिन्ने तर्गेट है जिदे वेच साथी साधी नाल जा रहे ने कुछ साथी हड़कुल पानी पाट्टों भी नाल राल रहे स्वेर तो शाम एक देन दा है जड़ी काल लाली बैकर लिया काल एक देन दी है वो इस तो बाद जो यूनियन सानों जिते सेवा लाएगी जिने देन वाएगी असी उन्हें देन वासे उना आशी आज़ा पूरा कितने वजे निकलेंगे सुबे नो बजे पर टैम दिया जीट हमारे साथ ही जो वहाँ पे हैं गरोंडा में हैं पाड़ी पत में हैं वो भी हमारे साथ जा रहे हैं कितने लोग जा रहे हैं करीब ड़ाइसो तो मोटसेकल है उसके अब बाद कुछ कारें होंगी तो एक मोटसेकल के उपर दो आदमी तो अंडरिस्टूड हैं कोई लंगर ने लगे जो ह। नगर दी री रास्तेर है यह आज पे जी है लंगर उते काफी जा रहाए है रास्ट पे जिया सी कोछ चुछ कार रहे हैं क्योंकि थोड़ी जी इंफ्रमिशन है मिली आ हुए हुने थोड़ी दीदर पहले कि जिमें उते ट्राली आ खड़ी हा ने गया है लेक जिदे ना लो जिड़ा पानी दा रसाओ वाए वो बंदो सके लंगर जिक इनने को सेवा कर लिए नो ना सरजी लंगर आज एक ट्राली पे जिदे चावल आटा दाला दुवाईयां सब कुछ पे जिदे की लागना से पाज चुके गए देखो सरकार ऐसी किसे नो चुकानानी चान्दे असी चान्दे आगी देश दे अंदर पाईचरा बरकरार रवे ते जो कसाना दी मंगाने बिलकुल जाज मंगाए तक जैज मंगाए निया गए ओ उ लाग़ो़ दॉपार जाए के जो समाज दे अंदर पाई चारा है मैं तानुआद करना मोधी सरकारा जे ने कनून बनाया तो जिदे कनून बनान करके अज कसान कठे होया कले कसान कठे हुआ हिंदोस्तान दा हर वर बार गो उस ठाद उते खड़ा है कले कसान नहीं जिए उदे वपारी लोग भी खड़े है ट्रांसपोर्टर भी खड़े है सारे उते बोटनाल खड़े है तो जीड़ा पाइचारा है कि आप इस फरक पे अगया सीगा ओपाइचारा जी फिर एक पिथा दे आ गया हैं दोस्तान दे जीड़े पाइचारा नों खतम करना दी दो मुख्मनत नीजी हैं उनके वभाई में किसानों पट्चार किया गया है बोचारे की गई लाटी चार्च किया जास हुग इस तो खुले छोड़े गे क्या मानते करनाल सर्विंदा इस तो देखो वो करनाल के अगर MLA हैं विदायक हैं उनको वो खुद जो भी उन्नों न किया गलत किया है हम उनके साथ सहमत नहीं हैं वो निंदनी हैं कसान देश के नागरिक हैं अगर वो पंजाब से भी आये थे तो वो भी देश के नागरिक हैं कोई पाकिस्तान से नहीं आये थे वो लोग अगर अपनी मांगों के लिए कि आये हैं अब राजा पिता के समान हो और परजा बच्चों की सवान होती है परजा अपने पिता से नहीं मंगेगी और कहां से मंगेगी मुखे मत्री बोलों कि साना नो खालसतान इस परतन क्या गया इस वर्था जवाब लोका ने देता जो तो हर पाईचारा उते पहुंच गया जाट पहुंच गया है अहीर पहुंच गया है दकांदार पहुंच गया है बाणिये पहुंच गया है वपारी तबका सारा उते पहुंच गया है ते पिर खालस्तान ही दा मसले ख़तम हो गया उन्हा जवाब अन्हा अंदोलन कारियान नूं देना प्या उदा जवाब पबलिक ने दिता जड़ पबलिक सारी कटी होगी कल राजस्तान दे साथी उते पुंचे या ते उन्हा ने को गल कई से गर एक खालस्तान नी तैसी भी सरकार जाने अगर सरकार सारे पाइचार नों कठा रखना चान दिया कि नहीं खाडस्तान या उत्रान चाल या हिंदुत वते ना दे वंड़ना चान दिया उन्ना दी मर्जी करनाल दे समू नागिर कामल हो रहे हैं जी सारी सर्वी वरक्स के लोग जा रहे हैं कोई आक वरक्स से J gagn dostępा जा पर एक ही जा रहा है जवान और किसान देश की नीव है जिसके बिना देश चल नहीं सकता तो जो जवान है वो बॉर्डर पर तनात है लेकिन किसान जो है जो बीच से देश को चला रहा है उसे अंग दे रहा है देश को तो उसका ये हालात देखो शरम आती है आज इस सरकार ने देश के कसान के उपर भी अत्याचार किया और देश के जवान के उपर भी अत्याचार किया ना जवानों को पूरी सहुलते मिल रही है ना कसानों को पूरी सहुलते मिल रही है अगर देश का जवान दुखी होगा कसान दुखी होगा तो तो आने वाले समय में मुझे कहने में खेद नहीं और यह खेद से कहता हूं कि यह देश भी तूट सकता है अगर यह पालसी देश अपना इन लोगों की रही तो आप सब को पढ़िए परदान शरूमनी का फैडरिशन अफ इंडिया ड़क्टर साथ पूरा नाल गुर्णानक सेडर सोसाइटे के पुर्दान ड़क्टर पुरी पुर्दान से जोन पीजिए उल्दीव गुप्तारी प्रेजिन्ट स्राहु जालूनें कलाल मैनेजर दीव सिंग गुर्दर मजी साथ पाशे पहली कुल्दीव जी लिल्दास पाई जोगा सिंग हैड़क्टर गुर्दर मजी साथ पाशे पहली करनाल पुपिंदर से पुपिंदर मिटा गुर्णानक से विजत्था गुर्दर मजी साथ करनाल जतिंदर सिंग, प्रेम नगर से और स्वेम सेवा का हमारा है गुर्मानक सेवा सोसाइटी से किसान अंदोन के बारे में मैं सिर्फ इतना ये कहना चाहता हूं कि हमारे देश में सबसे ज़्यादा अगर शोशन किसी का होता है वो एक किसान है क्योंकि जब उसकी फसल त्यार होती है उसकी एक मजबूरी होती है उसको मंडी में लेकर आना क्योंकि वो स्टोर नहीं कर सकता घर पर नहीं रख सकता उसको और मंडी में आने के बाद वो पारी वरगों का सब वरगों का मैं किसे का नाम नहीं लोगा उसको बेच के जानी पड़ती है और अगली फसल की त्यारी करनी पड़ती है तो इसलिए आज जो किसान अंदूलन हो रहा है हर वरण किसानों के साथ है और मैं सब भारतियी लोगों से कहूँगा इस वक्त किसान भाईयों के साथ कंदे से कंदा मिलाकर खड़े हूं ताकि जो लीड की हल्डी है देश की वेपार की वो सुरक्षित रहे और हमारा देश बख्वाट झार है कम कКАम कि और उसको कानून वापस लेने पड़ेंगे हूँ आज लि कल ले दस दिन में ले पहले नहीं सरकार नहीं करना चाहती थी सरकार कसानों से दो महिने से कसान जीृटिरिट के ओपर बैठे हुए हैं दरने के ओपर बैठ breaking हैं सरकार ने जतनी निक्यान जे उनसे बाचित की जाए और शांत में चल रहा है कोई जगड़ा नहीं है किसी को एक पत्थर तक लग जाएंगे अब लोग कितने लोग शामिल होंगे देखो वाई सब आपको बताया करीब धाई सो बाइट तो हमारे पास है उसके बाद कितनी बढ़ती है कितना से मिलता है वो बात कल पसा लग जाएगा